हेलो दोस्तों, आज मैं आप सभी के बीच में एक महत्वपूर्ण वीडियो लाया हूँ। यह वीडियो एग्रीकल्चर से संबंधित है, तो मैं यह चाहूँगा कि आप यह वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो कृपया वीडियो को लाइक कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग कटहल की खेती के बारे में देखेंगे। और मेरे पास एक आर्टिकल आया है जिसे आलोक कुमार जी, जो कि शोध छात्र हैं, फल विज्ञान विभाग, आचार्य नरेंद्र देव कृषि प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कुमारगंज अयोध्या के, और राकेश कुमार ये भी शोध छात्र हैं, और अग्निवेश यादव ये भी शोध छात्र हैं, सब्जी विज्ञान विभाग, आचार्य नरेंद्र देव कृषि प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कुमारगंज अयोध्या के, और चेहतक टंडन जी पर स्नातक छात्र हैं, और विशाल तिवारी जी पर स्नातक छात्र, उद्यान विभाग, राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय अयोध्या के। इन्हीं के द्वारा यह आर्टिकल लिखा गया है। तो आज हम लोग यही कटहल की उन्नतशील खेती के बारे में देखेंगे कि हमको कैसे ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन मिले। तो चलिए बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो पसंद आए तो कृपया वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्लेलिस्ट में जाके और वीडियो आप देख सकते हैं। कटहल की उन्नतशील खेती। कटहल की खेती लगभग पूरे देश में किया जाता है। इसके बावजूद कटहल की खेती में असम का स्थान सर्वोत्तम है। इसके अतिरिक्त उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल और दक्षिण भारत के राज्यों में इसकी बागवानी बड़े पैमाने पर किया जाता है। इसकी बागवानी के लिए ज़्यादा कुछ ध्यान देने की ज़रूरत नहीं होती है। और कटहल के फल को कच्चे तथा पके दोनों प्रकार से उपयोग करते हैं, लेकिन सब्जियों में इसी स्थान इसकी स्थान ज़्यादा है। और कटहल का फल का उपयोग अचार के लिए भी किया जाता है और इसकी कुछ देखभाल किया जाता है तो कटहल की पैदावार अधिक लिया जा सकता है। अब मिट्टी एवं जलवायु, तो जैसा कि पहले ही बताया गया है कि कटहल की खेती के लिए ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत नहीं होती है। इसकी खेती किसी भी मिट्टी में किया जा सकता है, लेकिन दोमट मिट्टी कटहल की बागवानी के लिए उपयुक्त है। कटहल की नर्सरी लगाने से पहले यह ध्यान देने की ज़रूरत है कि खेत में पानी का जमाव नहीं हो, क्योंकि कटहल ज़्यादा पानी नहीं सह सकती। और जहाँ तक जलवायु की बात है किया जाए तो इसकी बागवानी शुष्क तथा शीतोष्ण दोनों जलवायु में बागवानी सफलतापूर्वक किया जा सकता है। और इसके साथ पहाड़ों तथा पठारों पर बागवानी किया जाता है। अब उन्नत किस्में, तो कटहल की उन्नत किस्मों में रसदार, खजवा, सिंगापुरी, गुलाबी, रुद्राक्षी है। सिंगापुरी किस्में वर्ष में सिर्फ एक बार फल देती हैं। इसके अलावा कुछ किस्में वर्ष भर फल देती हैं। अब पौध किस तरह लगाएँ? कटहल की पौधों की रोपाई करते हैं, लेकिन पके हुए कटहल से बीज निकाल कर पहले पौधा तैयार कर ले और इस पौधे को उस जगह पर लगाए जहाँ पर आपको बागवानी करनी है। खेत को तैयार करने के लिए एक गहरी जुताई करने के बाद पाटा चलाकर भूमि को समतल कर लें और समतल भूमि पर 10 से 12 मीटर की दूरी पर एक मीटर व्यास या एक मीटर गहराई के गड्ढे तैयार करें और इन सभी गड्ढों में 20 से 25 किलोग्राम गोबर की सड़ी हुई खाद अथवा कंपोस्ट खाद और 250 ग्राम जो होता है ग्राम सिंगल सुपर फास्फेट, 500 ग्राम म्यूरेट ऑफ पोटास, एक किलोग्राम नीम की खली और 10 ग्राम थायो थाईमेथ थोएट थाइमेट को जो होता है मिट्टी के अच्छी प्रकार से मिलाकर भर देना चाहिए। और कटहल के पौधे की रोपाई के लिए उपयुक्त समय जो होता है सितंबर है। अब सिंचाई, शुरुआत में पौधे को पानी देते रहना चाहिए। शुरुआत के कुछ वर्ष तक गर्मी के मौसम में प्रति सप्ताह तथा सर्दी के मौसम में पंद्रह दिन के अंतराल पर सिंचाई करते रहना चाहिए। अगर पौधा बड़ा हो गया है तो गर्मी के दिनों में प्रत्येक पंद्रह दिन में तथा सर्दी के दिनों में एक माह में जो होता है सिंचाई करना चाहिए। और नवंबर दिसंबर माह में कटहल के पौधे में फूल लगता है, इसलिए दो माह में सिंचाई नहीं करें। अब निराई गुड़ाई, बहुत गलत लिखा है, निराई गुड़ाई लिख दिया है। तो निराई गुड़ाई में क्या है कि कटहल के पौधे को निराई गुड़ाई करके साफ करना चाहिए और बड़े पेड़ों के बागों की वर्ष में दो बार जुताई करनी चाहिए। कटहल के बाग में बरसात आदि के पानी नहीं जमना चाहिए। अब कीट एवं रोग, ऐसे तो कटहल के पौधे में रोग और कीट का प्रकोप बहुत कम होता है, लेकिन इसमें लगने वाला प्रमुख रोग गलन है और यह रोग राइजोपस आर्टोकार्पाई नामक कवक के कारण होता है। इसका प्रकोप फल की छोटी अवस्था में होता है। इसके कारण कटहल के फल जो होता है सड़कर गिरने लगते हैं और इस बीमारी के रोकथाम के लिए डायथेन एम पैंतालीस दो ग्राम प्रति लीटर में घोल कर पंद्रह दिनों के अंतराल पर दो से तीन बार जो होता है छिड़काव करना चाहिए।
और कीटों में मिलीबग तथा तना छेदक प्रमुख है। अब मिलीबग तो यह कीट जो होता है फल फूल तथा डंठलों का रस चूसते हैं, जिससे फल व फूल गिर जाता है। और इसकी रोकथाम के लिए मई जून के बगीचे में जुताई कर देनी चाहिए। और इसके उपचार के लिए तीन मिली इंडो मिलीलीटर इंडोसल्फान प्रति लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करें। अब तना छेदक, यह कीट पेड़ के तने में छेद करके सुरंग बना देते हैं और इसके अंदर के जीवित भाग को खाते रहते हैं। अगर इस कीट का प्रकोप बढ़ जाता है तो पेड़ की डालियाँ तथा तना सूख जाते हैं। इसके नियंत्रण के लिए पौधे के तना एवं डाली पर जहाँ छेद नजर आए केरोसिन तेल रुई में रुई भिगोकर जो भर दे और छेद के मुंह को मिट्टी से भर दे। अब अगला है उपज। तो कटहल के पौधे में शुरुआत में जो होता है फल कम लगता है, लेकिन फल लगने के बाद गिर जाता है। लेकिन 10 से 12 वर्ष बाद जो होता है प्रति पेड़ जो होता है 100 से 200 तक प्राप्त होता है।
तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो कृपया वीडियो को लाइक कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।